तो हम बात कर रहे थे चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा अगर आपके डी नाइन चार्ट में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो आपको क्या-क्या रिजल्ट देते हैं, इस वीडियो में जानेंगे पंचम भाव के बारे में। अगर पंचम भाव में किसी का डी नाइन चार्ट में अगर चंद्रमा है तो उनके लिए मैरिज एक सेक्सुअल रिलेशनशिप या फिजिकल रिलेशनशिप की तरह होगा। वो रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा महत्व देंगे, वो थोड़े फ्लर्टी टाइप के हो सकते हैं, वो मैरिज में सेटिस्फेक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा, उनको बस प्रेम चाहिए, उनको प्यार चाहिए, उनको अगर उनका जीवन साथी बहुत अच्छे से केयर करेगा तो वो बहुत अच्छा मानेंगे। यानी उनको केयर और उनको लव हमेशा ज़िंदगी में चाहिए ही चाहिए। अगर इसमें कोई भी कमी होती है तो उनका किसी और से भी प्रेम संबंध बन सकता है। तो चंद्रमा यहाँ पर आपको अपनी संतान से बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट देता है, संतान के साथ बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली संबंध होते हैं शादी के बाद। आपकी जो क्रिएटिव स्किल्स हैं वो मैरिज के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ती जाती हैं, धीरे-धीरे वो बढ़ती जाती हैं। जैसे ही आपकी मैरिज होती है, आपके मैरिज का सीधा-सीधा प्रभाव आपकी क्रिएटिविटी पर पड़ता है, आपके प्रेम रोमांस पर पड़ता है। तो जैसे ही आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आप में प्रेम रोमांस की जो भूख होगी वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप थोड़े फ्लर्टी टाइप के, आप थोड़े इंजॉय करने वाले हो सकते हैं मैरिज को। यहाँ आपका जो पार्टनर होगा वो आपको बहुत अच्छे से संतुष्ट करे, वो आपको हर तरीके से संतुष्ट करे जीवन में आप ये चाहते हैं। आपका जो पार्टनर होगा आपको काफ़ी अच्छे सलाह दे सकता है वो। चंद्रमा पंचम में है तो आप में कोई डांस करने का स्किल, आप में कोई सिंगिंग का स्किल हो सकता है और किसी प्रकार की कोई क्रिएटिविटी हो सकती है। मैरिज के बाद आपकी एजुकेशनल कंडीशन इम्प्रूव होगी, आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा, आपके अपने अनुभवों से सीखने को मिलेगा। अगर आपका चंद्रमा बहुत ही अच्छी स्थिति में है तो आपको हो सकता है कि बहुत कुछ नया सीखने को मिले, आपकी कल्पनाशीलता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आप एक अच्छे राइटर हो सकते हैं, एक बहुत अच्छे कवि बन सकते हैं मैरिज के बाद। तो चंद्रमा का पंचम भाव में आना यह दिखाता है कि आपका जो जीवन साथी है इस भाव को काफ़ी एक तरीके से प्रभावित करेगा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल आपके पंचम भाव में वो लेकर आएगा। तो आपको मैरिज के बाद इन्वेस्टमेंट करने से बहुत ज़्यादा फायदे हो सकते हैं, आपको अपनी संतान से बहुत ज़्यादा फायदे हो सकते हैं। आपका जो नेचर होगा हमेशा काफ़ी अच्छा होगा दूसरों के प्रति। इसी तरह से आपके जो दोस्त होंगे, दोस्तों के साथ आपका व्यवहार बहुत ही अलग प्रकार का और काफ़ी अच्छा होगा। इसी तरह से आपकी कोई क्रिएटिविटी से आपको लाभ होने लगेगा, आपकी एजुकेशनल जो स्किल्स हैं वो आपको बहुत अच्छे से काम आने लगेंगी। तो यहाँ आपको फाइनेंशियल गेन होने के साथ साथ आपको इमोशनल गेन भी होता है। चंद्रमा का पंचम भाव में आना ये दिखाता है कि आप हमेशा कुछ ना कुछ कल्पना अवश्य करते रहेंगे जीवन में। जैसे जैसे आपका जीवन आगे बढ़ेगा, आपके लिए शादी एक एंटरटेनमेंट का साधन भी हो सकता है। आप शादी को एक एंटरटेनमेंट की तरह भी ले सकते हैं। तो आप अपने स्पाउस के साथ काफ़ी ज़्यादा फन लविंग होंगे, उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहेंगे।
और आप ये चाहते हैं कि आपके स्पाउस का इसमें आपको पूरा पूरा सपोर्ट अवश्य मिले। तो चंद्रमा यहाँ आकर आपकी बुद्धि को सीधा सीधा प्रभावित करेगा। तो आपकी बुद्धि में जो चंद्रमा वाले गुण हैं वो आ जाएंगे मैरिज के बाद, और आप हमेशा अपने दोस्तों से बहुत अच्छे से इंटरेक्ट करेंगे। अगर पंचम भाव में चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है तो आपको आपकी संतान से उतनी ज़्यादा संतुष्टि नहीं होगी जितनी आप चाहते हैं। आपका जीवन साथी ऐसा होगा जो आपकी सारी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल नहीं करेगा जो आप चाहते हैं। आपको प्रेम रोमांस में उतनी ज़्यादा सफलता नहीं मिलेगी। आप कहीं पर पैसा इन्वेस्ट किए आपको वहाँ से उतना लाभ नहीं होगा और आप हमेशा अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। आप में कल्पनाशीलता तो होगी, लेकिन आप अपने आप को कंसंट्रेट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस करेंगे। अगर चंद्रमा अच्छी स्थिति में हो तो आप बहुत अच्छे से कंसंट्रेट कर सकते हैं, लेकिन जनरली ऐसा चंद्रमा आपको बहुत ज़्यादा चंचल बना देता है। तो चंद्रमा जब भी पंचम भाव में स्थित होंगे आपके D9 Chart में कुछ इस प्रकार के प्रभाव देंगे।